तो क्या हाल है दोस्तों? तो आज मैंने एक यूट्यूब पे video देखा जहां पे एक नाइन वोल्ट का बैटरी के ज़रिए मोबाइल फ़ोन को चार्ज कर रहा है। क्या ये चार्ज करना सही होगा या नहीं? अगर आप जानकारी लेना चाहते हो तो इस video के नीचे जो रेड बटन दिख रहा होगा उसके ऊपर प्रेस कीजिए। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकॉन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिएगा। इसमें क्या होगा कि आपका जो बैटरी का चार्ज है वो जल्दी बढ़ जाएगा। मजाक कर रहा हूँ दोस्तों। तो चलिए एक video को देख लेता हूँ कि आखिर ये जो चार्जर बनाया है portable charger जिसके नाइन वोल्ट के बैटरी के ज़रिए वो अपने फ़ोन को चार्ज कर रहा है, ये सेफ है या नहीं। तो चलिए देखते हैं। तो चलिए देखना स्टार्ट करते हैं।
Also Kaustav. I am Tony.
Let's have a look for the needed components.
तो पहले बता रहा है कि इस प्रोजेक्ट या इस डिवाइस को बनाने के लिए जो कंपोनेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी।
7805 IC, 1
ये जो seven eight zero five I C है, बेसिकली ये क्या करता है कि हमारा जो हाई वोल्टेज को फाइव वोल्ट में कन्वर्ट करता है। यानी अगर आपका नाइन वोल्ट का बैटरी है, उस बैटरी वोल्टेज को ये फाइव वोल्ट में कन्वर्ट करेगा। इसका जो आउटपुट वोल्टेज होगा वो फाइव वोल्ट होगा। तो चलिए आगे देखते हैं कि कौन कौन से कंपोनेंट्स की जरूरत पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पे वन किलो ओम रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस किस लिए यूज़ किया जाता है आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो आपका आप हमारा पिछला video देख लीजिए।
kilo ohm resistance, 1 LED,
on LED, LED का मतलब है आपको इंडिकेशन के लिए ये काम करेगा। इसका मतलब है कि इसका जो आउटपुट का वोल्टेज है वो पहुंच रहा है या नहीं, ये आपको देखने को मिलेंगे।
9 volt battery and battery cap, PCB.
तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हो कि ये जो डिवाइस है वो बन चुका है और ये अब टेस्टिंग की बारी है। तो चलिए देखते हैं। और अगर आप इस प्रोजेक्ट को बनाना चाहते हो तो इसका जो circuit डायग्राम है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। हमारा जो ऑफिशियल वेबसाइट है Deep Electronics LAB dot com, वहाँ पे मैं इसका जो डायग्राम है वहाँ पे डाल दूंगा, चाहे तो आप इसको बना सकते हो। लेकिन इसके ज़रिए आपका फ़ोन चार्ज करना सही होगा या नहीं, अगर आप जानना चाहते हो तो थोड़ा देर और वेट कीजिए। हम देख लेंगे सबसे पहले कि इसके ज़रिए चार्ज हो रहा है कि नहीं।
The circuit is all right. Now it's time to check if the charger is all right or not. We are we are successful or not. We are connecting the charger and it's charging.
तो दोस्तों आपने देख लिया कि किस तरीके से एक नाइन वोल्ट के बैटरी के ज़रिए अपना फ़ोन को चार्ज कर रहा है। क्या ये अपना फ़ोन को चार्ज करना सही होगा? मैं आपको हंड्रेड परसेंट यकीन से कह रहा हूँ कि ये जो आप प्रोसेस फॉलो करोगे तो ये आपके फ़ोन के लिए बहुत ही हानिकारक है, क्योंकि इसके अंदर कोई भी किसी तरीके का प्रोटेक्शन नहीं दिया हुआ है। मान लीजिए आपके फ़ोन के अंदर किसी भी कारण की वजह से थोड़ा सा भी अगर ज़्यादा वोल्टेज या एम्पेयर चला जाए तो आपका फ़ोन ख़राब हो सकता है परमानेंटली, और आपका जो circuit है वो भी ख़राब हो सकता है। इसलिए इस तरीके का जो चार्जर है ये आप सिर्फ और सिर्फ अपने फन या प्रोजेक्ट के लिए ही बना सकते हो। इसको आप ज़्यादा दिन तक यूज़ नहीं कर पाओगे और इसके ज़रिए चार्ज भी नहीं होता है।
मतलब बहुत ही कम चार्ज होता है और आपको इसके लिए सारा दिन अपना जो बैटरी है उस लगा के रखना पड़ता है। तो ये सिर्फ और सिर्फ प्रोजेक्ट के लिए आप बना सकते हो और इसके ज़रिए आप इफेक्टिवली अपना फ़ोन को चार्ज नहीं कर सकते हो। तो अगर आप लोगों के मन में है कि हम भी इस तरीके का एक प्रोजेक्ट बनाएंगे और हम देखेंगे कि हमारे फ़ोन चार्ज हो रहा है कि नहीं, तो आप कर सकते हो। और इसके लिए circuit मैंने अपने वेबसाइट पे डाल दिया हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है और आप डायरेक्टली भी ओपन कर सकते हो W W W dot Deep electronics lab dot com. और एक बात मैं बता देता हूँ कि मैंने आपको क्यों इस तरीके का चार्जर के जरिए अपना फ़ोन को चार्ज करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस है और मैं एक इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नीशियन हूँ, मैं रिपेयरिंग का काम जानता हूँ, करता हूँ बहुत दिन से। इसलिए मेरे पास अगर कोई भी चीज़ आते हैं उसके बारे में सबसे पहले मैं स्टडी करता हूँ कि ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, किस लिए आ रहा है और अगर हम क्या करेंगे तो ये प्रॉब्लम हमें नहीं आएंगे। तो इसीलिए मुझे उस एक्सपीरियंस से और उस नॉलेज के ज़रिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इस प्रकार के कोई भी आप एक्सटर्नल और पोर्टेबल जो भी बैटरी है उसके ज़रिए आप चार्ज करोगे तो आपका फ़ोन हंड्रेड परसेंट पाँच या दस दिन के अंदर ख़राब हो जाएंगे। तो अब काफ़ी लोगों का मन में ये भी सवाल आएगा कि हम पावर बैंक के ज़रिए तो हम फ़ोन चार्ज करते हैं, उसमें तो कुछ नहीं होता है। तो आप लोगों को शायद पता होगा कि एक जो भी पावर बैंक होता है उस पावर बैंक के अंदर एक छोटा सा circuit लगा होता है। उस circuit के अंदर प्रोटेक्शन के जितने भी प्रोसेस होता है, जितने भी रास्ता होता है, सभी का सभी फॉलो किया जाता है। और उसके अंदर ये भी प्रोटेक्शन दिया रहता है कि अगर किसी भी कारण की वजह से हमारा बैटरी ज़्यादा हीट हो जाए या ज़्यादा करंट या ज़्यादा वोल्टेज प्रोड्यूस करना लगे तो उसके लिए हमारा जो पूरा का पूरा circuit है वो बंद हो जाएंगे और आगे की जो वोल्टेज या जो भी करंट होगा वो प्रोवाइड करना बंद कर देगा। तो इस तरीके का जो भी प्रोटेक्शन है हमारे पावर बैंक के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं किया गया है। इसलिए मैं आपको यही कहूँगा कि अगर आपको फ़ोन को सही सलामत रखना है तो आप इस तरीके का कोई भी एक्सपेरिमेंट अपने फ़ोन के ऊपर ना करें। अगर आपके पास पुराना फ़ोन है, आपको फ़ोन ख़राब होने का डर नहीं है, तो आप इस तरीके का काम अपने कर सकते हो। तो मैं यही कह सकता हूँ आपको। तो अगर ये video आपको पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए और अपने सारे दोस्तों के साथ इस video को शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी पता चले कि इस तरीके के portable charger के जरिए अगर अपना फ़ोन चार्ज करोगे तो आपका फ़ोन का हासिल क्या हो सकता है। तो हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में दोस्तों, तब तक के लिए wish you all the best.